आज तक को जितना ढिंडोरा पीटना है पीट ले, लेकिन यूपी की जनता बुलडोजर बाबा पर बुलडोजर चलाने जा रही है। जनता ने तो एक तरफ़ होकर अपना एक तरफा फैसला सुना दिया, लेकिन बाबा की भक्ति में लगी गोदी मीडिया के कानों में जनता की आवाज़ नहीं पहुँची। गोदी मीडिया के चैनलों में कुछ पहुँचा तो वो है सत्ता की दलाली से मिलने वाली पगार। और यही है कि सबसे ज़्यादा जिसे पैसे मिले वो बम बम कर रहा है और खुलेआम बाबा को ऐसी जीत दिला रहा है जिसे सुनकर बाबा से लेकर सब खुश हो जाएँ और पैसों की गड्डी सीधे चैनलों तक पहुँच जाए। आज तक ने यूपी में बीजेपी को 288 से लेकर 326 सीटें दी हैं, लेकिन अभी जो ताज़ा EXIT POL सामने आया है उसने गोदी मीडिया के साथ बाबा और भाजपाइयों की नींद उड़ा दी है। डीबी लाइव ने अपने EXIT POL में साफ़ बता दिया है, यूपी में भाजपाइयों के साथ खदेड़ा होने जा रहा है, जबकि वहीं अखिलेश यादव दमदार तरीके से अपनी वापसी करते हुए नज़र आ रहे हैं। डीबी लाइव ने बीजेपी को 134 सीटों से लेकर 150 सीटों पर समेट दिया है, जबकि अखिलेश की समाजवादी पार्टी को 228 से 244 सीटें मिल रही हैं। ऐसे में इस EXIT POL से साफ़ है कि अखिलेश यादव पूर्ण बहुमत के साथ सत्ता में वापसी कर रहे हैं। अगर आप आज तक के EXIT POL को लेकर सोच में पड़े हैं तो याद कर लीजिए आज तक का बंगाल का EXIT POL, जहां आज तक ने बीजेपी को सबसे बड़ी पार्टी बना दिया था और बताया था कि बीजेपी बंगाल में सरकार बनाने जा रही। आज तक ने बंगाल में बीजेपी को 136 से 160 दिया था, लेकिन जब नतीजे आए तो भाजपा 100 सीटों को तो छोड़िए 80 तक भी नहीं पहुँच पाई थी। ऐसे में अंजना जितना चाहे ढिंडोरा पीट ले या मोदी को देश का पप्पा बता ले या खुद को अंजना और मोदी बोल ले, लेकिन 10 मार्च को वही होगा जो 2 मई को हुआ था। याद है ना आपको, पप्पा के साथ स्टूडियो तक में उछल उछल कर ये गोदी के लफंटर बोल रहे थे, 2 मई दीदी गई। 2 मई को दीदी आ गई, लेकिन गोदी के बेशर्मों को कोई फर्क नहीं पड़ा। और एक बार फिर यूपी के नाम पर EXIT POL लाकर आज तक जो बेशर्मी कर रहा है वो उसका घटियापन है। गोदी के एंकरों को भी पता है कि वो बेशर्मी कर रहे हैं, लेकिन पैसों के सामने उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है। ऐसे में आपको क्या लगता है यूपी में किसकी बनेगी सरकार? अपनी राय कमेंट कर बताएं और ऐसे ही अपडेट्स के लिए खबर अड्डा को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लीजिए।